अभी कारकरम जो है लखनव में समाप्ति की हो रहा है मायावती जी संबोधन कर चुकी है और कारकरम शमापन हो चुका है लोग घर के लिए प्रस्ता रवाना हो रहे हैं और हम बात करेंगी कि यहां के जनता जो आये थे जनार्दान आये तो उनको क्या सीख मिली क्या सीखे ब सब्सक्राइब करते हैं और आज प्रदेश से हरजीले से लोग जो बहुजन समाथ पार्टी के क्या लगता है कितनी भीड लमसम आगर देखेंगे तो जितनी भीड अंदर आपको देखी पार्क में इससे दोगुना भीड बाहर थी जो रैलिम पहुज नहीं पार रहे थे क्या जगां जगां तो कम ही था ज यहां तक पहुच नहीं पाएं इतनी ज्यादा भीड हो गई थे लखनौ में आप लगबग दस लाक से ज्यादा के भीड यहां पी कठा हुआ था आज क्या नाम है आपका मैं तुफानी रंजन पूर जिला सच्यू जौनपूर जौनपूर से हैं कितने लोग आए हैं हम लोग करीब आये हुए हैं लगबग चार बसों में मिला कर लगबग दो सोस अभी जो है माया बती जी शंबोधित कर चुके हैं कैसा लगा उनका पसड़ क्या सीख मिला आपक दंगा मुख और प्रश्टाचार मुख यहां सरकार बनेगी जिस तरह से 2007 में बाउजन समाज पालिटी की सरकार बनी थी बाग और बकरी एक ही घाट पे पानी पीने का काम करते थे उसी प्रकार से 2022 में हम सब समाज मिलकर पूर बहुमत की सरकार बनाएंगे क्या लगता है अन पार्टी ऐसे ही देखते रह जाएंगे क्या अन पार्टी का बिक्तम हवा खराब हो गया है इस रहीली से आज जो है कि साबित हो गया है कि इस बार जो है कि बहुजन समाज पालिटी की ही सरकार बनने जा रही है 2022 में यहां जो है सारे समाज से आपकी समाज से हैं माँ बात करूं तो ओभी सी यसी से क्या लगता है अब की बार 2025 की चुनाओं को लेकर जो 2022 222 वाइश में बाहन जी की सरकार बनेगी दावे के साथ कैसे कह रहे है उदर योगी आज इतनाज जी भी दावा कर रहा है सब्सक्राइब कर दिया जाएगा दोजारवाइश में बहुजा समाज की पार्टी दिखाएगी उनको यहां पे लगातार दिखाए लोग निकल रहे हम वाबात करने की कोशिज करेंगे दादा कहां से हैं मलियाबाद से हैं कब आए थे आपर हम आजाए तो आजाए थे क्य सब्सक्राइब करेंगे अब किसको देंगे क्या लगता है कहां से आए हैं लाकेंपुर खीरी से लाकेंपुर खीरी में इतना बड़ा कांडों गया है कि ग्री राजमंत्री के बेटे ने किसानों को कीड़े मकड़ों की तरह रगड दिया लेकिन अभी तक अरोपी की गिरपतारी नहीं हुई क्या लगता है साजिस क्या है कानून व्यस्ता विल्कुल द्रश्ट है बहुत सारे नेता हैं जो बोलने के इच्चु का हैं हम उनसे भी बात करना चाहेंगे वो साहरनपुर से हैं जहां से चंसेकर रामण विलाम करते हैं उनका घर पढ़ता चंसेकर रामण के बारे में क्या सुचते हैं? उनके बारे में कुशने के बारे में फिलाल बैंजी के बारे में उस द्यात विदान सबास है जहां बैंजी को चार बार के मुख्यमंत्री साहरनपुर द्यात सब बनी हैं हम उस जगह के रहने वाले हैं और बैंजी न आशिरवाद देखका मेरे बड़े भाई अजब सिंग पूर्पूर की धर्तिखुर आया है और उमने नमन करते हैं और बैंजु किस बार पांची बार उत्रपर्देश का मुख्यमंतिर बनाने अगा पुर पर्यास कर रहे हैं और दिश्चित और भांजी इस परदेश को टाक्ते सरकार में परदेश के अंदर मैं सब यही काम करेंगे सरकार को सेंटर की और पर देश की भी जए गुरुदास खुदा अखरी सवाल था आप से बहुत बड़ा कांड है लखेंपुर खीरी कांड है क्या कहना चाहिए कार कता है अच्छे लोगी बात उठाने को तुष करता है उसे कैसे दभाणने कोश करती है relied और अपनी सरकार के चंद वांतिरों के साथ मिलकों की साथ मिलकर किस तरह सा लोग पर गाड़े चानाने काम करती है सब्सक्राइब उजाकर होती है यह सरकार बहुत ही कि दिखाऊंगे और बैंजी देशति- लोग कहते हैं कुछ लोग कहते हैं और इसलिए पूछ रहे हूं कि आप उनके जिलासे हैं इसलिए पूल पूछ रहा हूं तुछ वह बहुत बढ़िया बैतरी नाधमी है लेकिन संगटन के साथ हम है संगटन हर विरादरी का अपना होना चाहिए संगटन भूर्टर तर्फी लेकिन वूट काटने के नाम पर पुरा समाज और सर समाज लोग बैंजी के लिए काम करेंगे और किसके लिए काम नहीं करने कीवल और क्या लगता आप कहां से दिखते हैं चंसेकर बीए कैसी दिखते हैं सेक्र रावन है सारण पूर में क्या महौल चल रहा पास्पा को लेकर बस्पा गे साथ सीटे लिकड़के साथ मत्द छह सीटे लिकट कर जांगी सारन पूर्दिया सारन पूर मत है शारन पूर से निकल का जा रहे हैं सोचल मीडिया पर ट्यूटर पर पढ़ने को मिलता है कि छंसे कर का जीला चंसे कर निकालेंगे आप करें माय वतिनिकालेंगे जंदर से गल लिए संगतने सिरी पर ओट एककोट ब परणने जा रहे हैं बहुजन समाज पाटी को फिर से पांचवी बार सरकार देखना चाहते हैं हम बात करेंगे कारकरम में क्या मिला सीखने के लिए माननी बहंजी ने जो आभी प्रजेंट में जो सासन सता चल रहे हैं उसकी जो जाति वादी विवस्था है कुछ समाज के लेकर के उसके बारें बहंजी के सांच पार्टी की जो माना एक नाय प्रहांबर साप पंधरहम जी जिनका आज 15 मह दूसरी तरफ देखा जाए तो बहुत ही मजबूत होता है हमारे चोटे कद के लोग जूड़ चुके हैं क्या लगता बैंजी के बारे में क्या सुचते हैं करते हुए कि दो सो असी पूर भीधान सवाचेत जलालपूर से में चल करके मैं एक बज़े जो साइकल से आया है मायवती को सुनने के लिए कितना पड़ा संगर सापका मेरी खड़ी है मैं मेडिया वालों से चाहता हूं मेरी मेडिया पर पहुंचने का काम करें ठीक है मैं आप लोगों को धनवाद जैभिम जैवार नमों बुद्धा तो चचा जरा आगे आजए हम आप से बात करना चाहेंगे क्योंकि आप जो है हमें अलागी दिख रहा है य मैं जो मानिया बेंजी ने उत्तर प्रदेश का 71 जनपद जो मानिवर साहब की इच्छा और उनके अनुसार गठित किया कासन को मानिवर कांसी रामनगर के नाम से स्रेजन किया उस जनपद से तालोग रखता हूं और मैं वहां का जिलाद देच हूं बहुंचन समाज माया बति को सुनने के बाद हम लोगों ने रिपोर्ट किया वह डायरेक्ट 짓 यह मिल रही है कि 2022 में पूरण पहुमस से और जोर जुलूस के सा जो सर्म समाज है जाटो समाज है चमार समाज है गूजर समाज है लोदी समाज सभी समाज जो चाहता है कि पाउजन समाज पार्टी की सरकार बने और इसी के साथ चैनल को देखते रहिए चैनल को सब्सक्राइब करें हमसे चुड़ने के लिए चैनल के लिंक में डिस्क्रप्शन में मेरा लिंक दिया गया है टूटर फेस्बूक से जुड़िए